अपना द्यान पूर्णत अपनी सांस के चलने पर रखें दीरी और स्वाभाविक सांस सांस अंदर जा रही है बाहर आ रही है अपना द्यान अपनी सांसों पर रखें दीरी और स्वाभाविक सांस जब आप सांस बाहर निकालते हैं तब आपका शरीर शिथिल होता जाता है ज्यादा से ज्यादा रिलाक्स रिलाक्स पैरों से लेकर सीर तक शरीर के हर हिस्से को रिलाक्स होने दें शरीर को डीला छोड़ दें और उसे रिलाक्स होने दें जैसे जैसे शरीर को डीला छोड़ते जाओगे वैसे वैसे और भी रिलाक्स होते जाओगे रिलाक्स आप निरव शांती का अनुभव कर रहे हैं अब अपने दोनों पैरों के पंजो को डीला छोड़ दे अपने दोनों पैरों के पंजो को डीला छोड़ दे विल्कुल डीला छोड़ दे उसे रिलाक्स होने दे आपके पेरों के पंजे रिलाक्स होने लगे हैं पंजों में जो स्पंदन हो रहे हैं उसका आनन्द ले रिलाक्स रिलाक्स पेरों को और भी तिला छोड़िए आपके पेरों के पंजे बिल्कुल धीले हो चुके हैं रिलाक्स हैं रिलाक्स रिलाक्स आप नीरव शांती का अनुभव कर रहे हैं रिलाक्सेशन की यह अनुभवती तीरे तीरे पंजों से गुटनों की और फैल रही है दोनों कुटनों को ठीला छोड़ दे और उसे रिलाक्स होने दे रिलाक्स रिलाक्स आपके दोनों कुटने रिलाक्स होने लगे हैं रिलाक्स कुटनों में जो स्पंदन हो रहे हैं उसका आनंद लें दोनों कुटनों को और भी डिला छोड़िए आपके दोनों कुटने बिल्कुल रिलाक्स हो चुके हैं रिलाक्स हैं रिलाक्स आपके दोनों पैर बिल्कुल डिलाक्स हो चुके हैं बिल्कुल शिठिल हो चुके हैं आप निरव शान्ति का अनुभव कर रहे हैं रिलाक्सेशन के ये स्पंदन पैरों से होकर कमर तक फैल रहे हैं अब अपनी कमर, पैट, सीना और पीट के स्नायों को डिला चुड़ दे उसी रिलाक्स होने दे और भी रिलाक्स होने दे रिलाक्स जस्ट रिलाक्स कमर, पैट, सीना पीट बिल्कुल रिलाक्स हो रहे हैं और भी रिलाक्स रिलाक्स आप अपने शरीर में हलकापन महसूस कर रहे हैं शरीर का एक-एक अवयव रिलाक्स होता जा रहा है आपका शरीर बेहद आराम महसूस कर रहा है आराम महसूस कर रहा है आप निराव शान्ति का अनुभाव कर रहे हैं अब अपने दोनों हाथों को डिला छोड़ दे अपने दोनों हाथों को डिला छोड़ दे उंगलियों से लेकर कंदों तक दोनों हाथों को डिलाक्स होने दे रिलाक्स रिलाक्स जैसे जैसे दोनों हाथों को डिला छोड़ दे जाओगे वैसे वैसे उसे और भी आराम मिलेगा वे और भी रिलाक्स होंगे रिलाक्स दोनों हाथ रिलाक्स हो रहे हैं रिलाक्स रिलाक्स आपके दोनों हाथ और भी हलके होते जा रहे हैं और भी हलके आप निरव शांती का अनुभव कर रहे हैं अब अपने गर्दन चहरा और सिर्केस नायों को शिथिल करें रिलाक्स रिलाक्स गर्दन कान जबडे गाल नाक आखे सिर्का उपरी हिस्सा सब कुछ शिथिल हो रहा है बिलकुल शिथिल हो रहा है रिलाक्स जस्ट रिलाक्स आपके सीर में आप बिलकुल हलकापन महसूस कर रहे हैं रिलाक्स पैरों से शुरू हुई यह शिथिलता सिर्थ तक फैल चुकी है पूरा शरीर आराम दे हलकापन महसूस कर रहा है शरीर के कन कन में हलकापन है सिर्फ हलकापन इतना हलकापन कि आपको हिलने जुलने की तनिक भी इच्छा नहीं हो रही है आपका मन इस स्थिती का आनद ले रहा है भरपूर अनन्द अब कल्पना करें कि दस पाइदानों वाली एक बहात ही सुन्दर सीड़ी है उसकी हर पाइदान पर अदभूत नकाशी की गई है और दसवी पाइदान पर आप नीचे उतरने के लिए खड़े हैं मैं अब कुछ ही क्षणों में दस से एक की गिंती करूँगा जैसे जैसे मैं दस से एक तक गिंता जाओंगा वैसे वैसे आप एक एक पाइदान नीचे उतरते जाओगे और जैसे जैसे नीचे उतरते जाओगे रिलेक्सेशन की और गहराई में उतरते जाओगे जब मैं एक कहूँगा तब आप एक बहुती सुन्दर जगह पर पहुँच गए होंगे आप सीड़ी की दसवी पाइदान पर खड़े हैं और दीरे से नीचे उतरने की शुरुआत कर रहे हैं दस नौ आठ साथ छे पांच चार तीन दो एक अब आप बेहद सुन्दर नजारों के बीच आपहुचे हों यहाँ पर कुद्रत ने अपने सभी खजाने खोल दिये हैं वादियों में बहती हुई सरसराती ठंडी हवा के जोंके एक और सूरज की नर्म धूप से चमकती हुई कास मोग्रे की सुगंद नीले पीले रंग भी रंगे फूल कने पेड पंकियों की मदूर का उशूर सांगने विशाल समंदर उपर नीला आस्मा मंद मंद लहरा की हुआ सागर किनारे की रेत पर आप आराम से लेटे हैं आप बेहत शान्ती का अनुभाव कर रहे हैं निरंतर शान्ती शान्ती इस वक्त आप पूर्णतह आलफा अवस्था में हैं एक एक ऐसी अवस्था कि जिसमें मनोचित्रन की हुई कोई भी कटना हकिकत में बदल कर ही रहती हैं आलफा अवस्था की इस अदभूत अनुभूती का आनंद लें दिव्य आनंद महसूस करें परम शान्ती का अनुभव करें शान्ती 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 इस वक्त आप अपने मन की शक्तियों का सकारात्मक उप्योग कर रहे हैं आप जानते हैं कि सफलता, सुख और शान्ती पाने के लिए ये जरूरी है आप ये भी जानते हैं कि आप में अनंद शक्तियां हैं और आप ये द्रड़ता पुर्वक मानते हैं कि आपके हर शुब संकल्प सिद्ध होंगे ही आप अपने लक्ष तक पहुँचेंगे ही आपके तन, मन और धन के समृद्धी दिन प्रति दिन बढ़ रही है लोगों के साथ आपके रिष्टे अधिक मजबूत होते जा रहे हैं आपका बाहरी और अंद्रूनी विकास तेजी से चल रहा है हर दिन आपके विचार, मान्यताएं, भावनाएं, वानी और वर्ताव अधिक सकारात्मक होते जा रहे हैं आपके व्यक्तित्व से दुसरों को सकारात्मक ताकि प्रेलना मिलती है इस वक्त आप पूर्ण तह आलफा अवस्था में हैं आप जानते हैं कि आपने सही कारकिर्दी का चुनाव किया है अब विजुलाइज करें कि आप अपनी आफिस में काम कर रहे हैं अपनी आफिस को पूरी डिटेल्स के साथ विजुलाइज करें आफिस में आपके करमचारी भी बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे हैं आप अपनी बैलेंस शिट देख रहे हैं जो तगड़ा मुनाफ़ा दिखा रही है आपके टेबल पर आपके व्यावसाय का ग्रोथ चार्ट है जो उपर ही जा रहा है आप अपना बैंक स्टेटमेंट देख रहे हैं जो बड़ता ही जा रहा है विजुलाइज करें कि आप एक बिजनेस मीटिंग में व्यास्त हैं और बड़े बड़े सौदे कर रहे हैं अब अनुभव करें कि रोशनी से चका चौन्थ स्टेज पर आप खड़े हैं आपको आपके व्यावसाय का मनो इच्छित अवाड मिल रहा है सामने बैठे हुए हजारों लोग तालियों से आपका अभिवादन कर रहे हैं आपका आत्मविश्वास इस वक्त अपनी चरम सिमा पर है आप बहुत खुश है बहुत खुश आप अपनी ओफीस में बैठे हैं आपके प्रतिस परदी इस वक्त आपकी ओफीस में आपके सामने बैठे हैं और आपसे अपने व्यावसाय के विशे में मश्वरा ले रहे हैं आप बहुत खुश है अब विजुलाइज करें कि आपके हाथों में अपनी इंकम का चेक है उसमें लिखी हुई राशी और आपका नाम आप स्पष्ट रूप से देख सकते हैं अब अपने सपनों के घर को विजुलाइज करें अनुभो करें कि आप उसमें रह रहे हैं पूरी डिटेल्स के साथ विजुलाइज करें ड्राइंग रूम, बेड रूम, डाइनिंग रूम, कीचन, फरनिचर, फ्लोरिंग, दिवारों के रंग, बालकनी, स्विमिंग पूल, बगीचा, सब कुछ विजुलाइज करें आप अगर नई फैक्टरी या ओफिस बनाना चाहते हैं, तो विजुलाइज करें कि वो बन चुकी है आप अपनी ड्रीम कार के मालिक बन चुके हैं और उसमें सफर करने का रोमांच उठा रहे हैं आप जो भी नगद, फिक्स डिपोजीट या गहने चाहते थें, उस सब कुछ आपको मिल चुका है, ऐसा अनुभाव करें आपकी कारकिर्दी, व्यावसाय, आई और आर्थिक समरिद्ध के जो भी लक्ष्ट हैं, वे आप हासिल कर चुके हैं आप उस से संतुष्ट हैं, आप बहुत खुश हैं, बहुत ही खुश हैं इस वक्त आप पूर्णतह आलफा अवस्था में हैं कुछ देर तक मन की इस शांत अवस्था का आनंद लें अब हर बहर आप आसानी से आलफा अवस्था में आ सकते हैं आप आसानी पूर्वक आलफा अवस्था से बाहर भी निकल सकते हैं आलफा अवस्था से बाहर निकलने के बाद आप अपने आपको बिल्कुल तरो ताजा पाओगी आपके शरीर का हर अंग पहले के मुकाबले अधिक स्वस्थ होगा कुछ ही देर में मैं एक से दस की गिंती करूँगा जैसे जैसे मैं दस तक जाओँगा वैसे वैसे आप एक एक पाईदान उपर आते जाओगे और तीरे तीरे आसानी से आलफा अवस्था से बाहर आते जाओगे दस की गिंती पर आप अपनी आँखे खोलेंगे पूरी तरस से जाओगरत होंगे तरो ताजा होंगे और बहुत ही अच्छा अनुभव कर रहे होंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाव दस तीरे से अपनी आँखे खुलेंगे यज नाप धातुजर याल एक कर दो यजो आपनी आँचे जड होंगे यजो आव पांचे खुले यादागो यजो पांचे बहुशचे बहुआ एका पांचे लिए गना झालुनाथ